Hello friends, welcome to our channel. और आज हम बात करने वाले हैं Sandhar Technologies के बारे में। ये कंटिन्यूसली गिरावट में ही दिखाई दे रहा है और आज ही आए हैं इसके रिजल्ट। देखते हैं Sandhar Technologies जिसकी क्लोजिंग हुई है 245 पे। स्मॉल कैप कंपनी है, मार्केट कैपिटल है 1532 करोड़ का। पीई रेशियो है इसका 26.53, जबकि सेक्टर पीई है माइनस फोर हंड्रेड पे। रिजल्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे उन्होंने बताया कि कंसोलिडेट नेट प्रॉफिट जो है वो आया है 113 मिलियन का, जबकि लास्ट ईयर में ये था 292 मिलियन और लास्ट क्वार्टर में था 212 मिलियन। यानी कि लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में और लास्ट ईयर के कंपैरिजन में इस बार का जो क्वार्टरली रिजल्ट है नेट प्रॉफिट का वो अच्छा नहीं है, बहुत कम आया है। रेवेन्यू की अगर हम बात करें, रेवेन्यू अच्छा है 6.11 बिलियन, जबकि लास्ट ईयर के थे 5.9 बिलियन का। एबिटा यहाँ पे 523 मिलियन का है, जबकि लास्ट ईयर था 685, मतलब ये भी लास्ट ईयर के कंपैरिजन में यहाँ पे कम ही आया है। एबिटा मार्जिन अगर यहाँ पे देखें वो भी कम हुई है। लास्ट ईयर ये थी 11.55% की और इस बार आई है ये 8.55%। मतलब ओवरऑल मार्केट को जो है ये इसका जो क्वार्टरली रिजल्ट है ये पसंद नहीं आया है, जो भी एक्सपेक्टेशन था। कंपेयर अगर हम करें क्वार्टरली रिजल्ट से पिछले और, अ, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी, तभी यहाँ पे कम ही दिखाई देता है और वही हमें दिखाई दिया है इसके stock में भी। तो देखिए यहाँ पे अगर हम stock की बात करें तो इसने हाई लगाए थे 316 के आसपास और उसके पास ही कंटिन्यूसली यहाँ पे डाउनफॉल ही दिखाई दे रहा है। ये जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन यहाँ पे मैंने बनाई है ये कंटिन्यूसली सेलिंग प्रेशर यहाँ पे क्रिएट कर रही है। जितनी बार ये stock यहाँ पे क्रॉस करने की कोशिश करता है वहां से सेलिंग प्रेशर की वजह से यहाँ पे फॉल दिखाई दे रहा है। और सेम आज के दिन भी यही हुआ है, ये यहाँ से ब्रेकआउट भी दे सकता था लेकिन क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे नहीं आए, इसलिए आज यहाँ पे हमें गिरावट के साथ 246 पे यहाँ पे क्लोजिंग दिखाई दी। अब यहाँ पे देखिए सपोर्ट जो है, सपोर्ट जो है वो हमारा है 237 के आसपास और ये मल्टीपल टाइम यहाँ पे रीटेस्ट भी हुआ है, यहाँ से बाउंस भी दिया है। और अगर चार्ट की अगर हम बात करें तो ये बना रहा है डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न। यहाँ से ये ब्रेकआउट देके अप ट्रेंड भी शुरू कर सकता है, लेकिन अगर इसने हमारी जो सपोर्ट ट्रेंड लाइन है इसको ब्रेक किया तो नीचे की तरफ भी यहाँ पे जा सकता है। नीचे के अगर यहाँ पे लेवल हम देखें तो सबसे पहले हमारा सपोर्ट जो है वो है 237 पे, यानी कि यहाँ पे अगर ये लेवल यहाँ से ब्रेक होते हैं तो नेक्स्ट हमारा जो सपोर्ट है वो रहने वाला है 215 का, क्योंकि देखिए यहाँ पे एक सपोर्ट है जहाँ से इसने एक ब्रेकआउट दिया था, अब वही यहाँ पे काम करने वाला है 215 का सपोर्ट का। तो ध्यान दीजिए इस डिसेंडिंग ट्रायंगल की तरफ, अगर ये ब्रेकआउट देता है तो 260 अगर ये ब्रेक करता है तो उसके बाद ही हमें यहाँ पे अप ट्रेंड दिखाई दे सकता है। हो सकता है ब्रेकआउट के बाद ये रिटेस्ट करे और आगे की तरफ जाए। अगर ये जो हमारा सपोर्ट है ये अगर ब्रेक होता है यहाँ से तो हमें बहुत जल्द 220 के भी टारगेट यहाँ पे दिखाई दे सकते हैं। तो अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो दोनों रेजिस्टेंस और सपोर्ट दोनों की तरफ ध्यान दीजिएगा। और I hope आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और हमारे कम्युनिटी चैनल पे भी हम लोग बहुत सारे अपडेट देते हैं, उसको भी इग्नोर मत कीजिएगा। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। Thank you so much.